Halala क्या है?
Halala बेसिकली एक ऐसा अश्लीलता का बाजार है जो बंद कमरे में और बिहाइंड द कर्टन बड़ी आसानी से मुसलमान घरों के अंदर हो रहा था। इस पर बात करने पर जब भी किसी ने आवाज़ उठाने की कोशिश की, चाहे वो मुस्लिम महिला हो, चाहे वो मुसलमान कोई पुरुष हो या कोई दूसरे धर्म के लोग हों, तो उनको आंख दिखा करके हमारे भारत के मुसलमान समाज के ठेकेदारों ने उनको डराने की कोशिश की है। आज जब हम सनातन धर्म के आ, सती प्रथा पर बात करते हैं तो कोई पुरोहित आकर के हमें डराने की कोशिश नहीं करते हैं। या चाइल्ड मैरिज पर जब हम बात करते हैं, क्योंकि जयपुर में, राजस्थान में बहुत होता था, तो उस पर भी कभी डराने की जो अपेक्षा है या स्ट्रैटेजी है वो कभी सनातन धर्म ने नहीं किया, बल्कि सती प्रथा को और चाइल्ड मैरिज को ख़त्म करने के लिए सनातन धर्म के लोग ही, इंटेलेक्चुअल लोग सामने आए और सबने उसको अग्री किया और सारी चीज़ें जो रिफॉर्म करने की थी उसको रिफॉर्म किया गया और कानून के तहत से उसको रोका गया। अब जब बात आती है Halala की, तो ओवैसी साहब भी स्किप कर जाते हैं, उसको सही से बताते नहीं हैं। या आप मदनी से पूछिएगा, या आप तौकीर से पूछिएगा, या आप बुखारी से पूछिएगा तो वो नहीं बताएगा। बेसिकली Halala है क्या? अब जैसे मेरा निकाह एक मुसलमान मर्द से हो गया, अब मैं सुबह देर से उठ गई तो उसने मुझे तलाक दे दिया, मैंने खाना अच्छा नहीं बनाया तो उसने मुझे तलाक दे दिया, मुझे बेटियां ज़्यादा पैदा हो रही हैं तो उसने मुझे तलाक दे दिया, या मैं बांझ हूँ, मैं बच्चा नहीं पैदा कर पा रही हूँ तो उसने मुझे तलाक दे दिया, या किसी भी रीज़न या वजूहात की वजह से मेरे खाविंद ने, मेरे शौहर ने, मेरे हस्बैंड ने मुझे तलाक दिया है। अनफॉर्चुनेट उनको ऐसा एहसास हो रहा है कि नहीं, मैंने मैंने इसको तलाक नहीं देना था, मुझे इसको वापस लेकर के आना है, अपने निकाह में फिर से शरीक करना है, तो मेरा निकाह किसी और से करवाया जाएगा। अब वो चाचा ससुर हो सकते हैं, वो मामा ससुर हो सकते हैं, वो देवर हो सकता है, वो जेठ हो सकता है, और या तो फिर वो Halala सेंटर का इमाम, मुअज़्ज़िन, कारी या मौलवी हो सकता है। जैसे पाकिस्तान में गली कूचों में Halala सेंटर है, हैदराबाद में चार मीनार पे हर हर एक नुक्कड़ पे Halala सेंटर है। आप पश्चिम बंगाल आइएगा तो जकरिया स्ट्रीट, चूना गली, पिकनिक गार्डन, आपको राजा बाजार, मटिया ब्रूज में आपको बहुत सारे Halala सेंटर्स मिलेंगे। तो वहां पर बोर्ड लिखा होता है, जैसे पाकिस्तान में लिखा होता है कि आ औरतें जो है वो महफूज हैं और दूसरे दिन आपको मिल जाएंगी।
तो Halala सिर्फ यहाँ पर ख़त्म नहीं होता है कि हमें सिर्फ किसी दूसरे मुसलमान मर्द से शादी करनी है, उनके साथ इंटीमेट रिलेशन भी करना है, उनके साथ सेक्सुअल रिलेशन करके फिर वो दूसरा मर्द मुझे तलाक देगा, तब मुझे पहला शौहर मुझे अपनी निकाह में वापस लेगा। इसको कहते हैं Halala. तब आप इसको कहें कि क्या ये मुसलमान बेटियों के साथ नंगा नाच नहीं हो रहा है?